नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कहानी लालची कुत्ता की। एक बार एक कुत्ते को बहुत ज़ोर से भूख लगी थी, तभी उसे एक रोटी मिली। वह उस रोटी का पूरा आनंद लेना चाहता था, इसलिए वह उसे शांति में बैठकर खाने की इच्छा से रोटी को अपने मुंह में दबाकर नदी की ओर चल दिया। नदी पर एक छोटा सा पुल था। जब कुत्ता नदी पार कर रहा था तभी उसे पानी में अपनी परछाई दिखाई दी। उसने अपनी परछाई को दूसरा कुत्ता समझा और उससे रोटी छीनना चाहा। रोटी छीनने के लिए उसने भौंकते हुए नदी में छलांग लगा दी। मुंह खोलते ही उसके मुंह की रोटी नदी के पानी में बहकर गिरकर बह गई और लालची कुत्ता तो भूखा ही रह गया। इसीलिए कहते हैं ना दोस्त बच्चों कि हमें लालच नहीं करना चाहिए। तो इस कहानी से हमको क्या शिक्षा मिलती है बच्चों? हाँ बच्चों, यही शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि अगर हम लालच करेंगे तो हमारे पास जो धन है भी वह भी चला जाएगा। जैसे कुत्ते के साथ हुआ, कुत्ते ने क्या किया, उसने लालच की, उसने सोचा कि सामने पानी में भी एक और कुत्ता है, उसके मुंह में भी रोटी है। उसने लालच की, उसने मुंह खोला, बस उसकी जो रोटी थी वो पानी में बह गई। तो इसीलिए बच्चों हमें लालच नहीं करना चाहिए।